फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आज आज मैं एक और नया टॉपिक लेकर आया हूँ कि चांदी के बर्तन में खाने खाने के क्या फ़ायदे हैं। अगर हम चांदी के बर्तन में खाना खाते हैं तो हमको क्या फ़ायदे हैं। मैं ऐसे पांच फ़ायदे के बारे में आपको आज बताऊंगा, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को देखते रहिएगा। आपने सुना होगा बचपन में हमारे बुजुर्ग लोग हैं वो चांदी के बर्तन पे खाते थे, धीरे से वो तांबे के बर्तन पे शिफ्ट हुआ, उसके बाद वो कांसे के बर्तन पे शिफ्ट हुआ और आज जाके हम स्टेनलेस स्टील के बर्तन पे खाते हैं, जो कि बिल्कुल सही नहीं है। स्टेनलेस स्टील के बर्तन पे एक्चुअल में मैं ये आप लोगों को लग रहा होगा कि खाने खाने के बर्तन से क्या होता है। यार हम जिस चीज़ पे खाना खाते हैं ना, उसमें जो भी केमिकल इंग्रेडिएंट्स इंग्रेडिएंट्स है या जो हम बर्तन यूज़ कर रहे हैं उसके कुछ जो तत्व हैं वो हमारे खाने में भी, खाने के थ्रू हमारे पेट के अंदर चला जाता है। तो मैं इसके बारे में एक पढ़ रहा था तो मेरे को लगा कि आपको बता दूँ, ज़्यादा नॉलेज तो मुझे भी नहीं है, बट जो नॉलेज है मैं आपको बताऊँगा, आपके साथ शेयर करूँगा, तो मेरे साथ वीडियो में बने रहेगा। आपको मैं पाँच फ़ायदे चांदी के बर्तन में खाने के बताऊँगा। चलिए फ्रेंड्स, आगे मैं आपको तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको चांदी के बर्तन में खाने के पांच फ़ायदे जो बताने वाला था वो आपको बताता हूँ। क्या आप जानते हैं कि सिर्फ भोजन का संतुलित और पौष्टिक होना ही आवश्यक नहीं है, बल्कि भोजन करने के लिए आप जिस बर्तन का प्रयोग करते हैं उसका असर भी आपकी सेहत पर पड़ता है। पुराने समय में लोग चांदी के बर्तनों का प्रयोग किया करते थे क्योंकि यह सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद हुआ करता है। चांदी के बर्तन में खाना बच्चों और बड़ों दोनों के लिए लाभदायक है। चलो मैं इसके बारे में बताता हूँ आपको कैसे। कहते हैं कि कुछ लोग कहते थे कि केले के पत्ते पर भोजन करना और चांदी के बर्तन में भोजन करने के करने के ही समान होता है, दोनों के मतलब अगर आप केले के पत्ते पे भोजन करते हो वो चांदी के के बर्तन में भोजन करने के समान होता था। दोनों ही सूरत में आपके शरीर को औषधीय फ़ायदे मिलते हैं। कैसे? घर के बड़े बुजुर्ग हमेशा घर के नन्हे मेहमान को खिलाने पिलाने के लिए चांदी के बर्तन ही काम में लेने की हिदायत देते हैं। चांदी शरीर के तापमान को ठंडा बनाए रखती है। चलिए जानते हैं इसके फ़ायदे। पहला है, चांदी के बर्तनों से बैक्टीरिया रहे दूर, मतलब बैक्टीरिया चांदी के बर्तन से दूर रहती है। चांदी के बर्तनों का प्रयोग बेहद गुणकारी होता है, इसलिए कटोरी, चम्मच और गिलास से लेकर थाली तक चांदी की प्रयोग की जाती है। इसका प्रमुख कारण यह है कि ये बर्तन बैक्टीरिया फ्री होते हैं। इन बर्तनों को गर्म पानी में उबालने की ज़रूरत नहीं होती है, इन्हें बस सादे पानी से ही साफ करना ही पर्याप्त होता है। स्टील के बर्तनों में स्वच्छता का खास खास ख्याल रखना पड़ता है, जो हम लोग यूज़ करते हैं अभी के लोग, स्टेनलेस स्टील का बर्तन। सेकंड है अपना कि ये इम्यूनिटी बढ़ाता है, ये अपने इम्यूनिटी को इंक्रीज़ करता है। मेटल के बर्तनों में गर्म भोजन करने से मेटल आपके भोजन में मिलकर शरीर में चला जाता है, जो स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक है। चांदी के बर्तनों में एंटीबैक्टीरियल होने के कारण शरीर की प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ जाती है। तो ये हो गया आपका दूसरा, जो हमारी इम्यूनिटी को इंक्रीज़ करता है। तीसरा है पानी को रखे फ्रेश, है ना, पानी को ये फ्रेश रखता है। ये बर्तन प्राकृतिक रूप से गैर विषाक्त होते हैं, जिससे बैक्टीरिया दूर होती है। पानी व अन्य लिक्विड्स को इन बर्तनों में रखने से उनकी ताजगी बरकरार बनी रहती है। चौथा देखते हैं क्या है, बॉडी को कूल रखता है। चांदी की एक विशेषता ये भी है कि ये आपके शरीर को ठंडा रखती है, इससे शरीर का तापमान सामान्य रहता है। यही कारण है कि पैरों में चांदी की पायल भी पहनी जाती है।
तो ये तो हो गया फ्रेंड्स चांदी के बर्तन के फ़ायदे। आप भी उपयोग करके देखिए, आपके बुजुर्गों से पूछिए, हो सकता है आपको बताएं इनके फ़ायदे को, क्योंकि हम बताया ना आपको, मैं पहले हम चांदी के बर्तन यूज़ करते थे, हमारे बुजुर्ग थोड़ा ऊपर आए तो हम तांबे के कांसे के बर्तन यूज़ करने लगे, तांबे के सॉरी, उसके बाद कांसे के, आज हम आ चुके हैं स्टेनलेस स्टील के बर्तन पे। तो चलो फ्रेंड्स, चांदी के जो फ़ायदे मैंने बताए हैं, आशा करता हूँ आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं वीडियो आपको कैसा लगा। तो चलो फ्रेंड्स, अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए गुड नाइट।